एक ज़स्बात ये भी है जर्द सबको लगता है और दर का असर ऐसा होता है कि बड़े बड़े बाहुबलियों के पसीने चूट जाते हैं सासे हलक में अटक जाती है ऐसा ही कुछ हुआ मुखतार अंसारी के साथ पेशी के लिए बांदा से लखनओ जाते वाग ट्राफिक में मुखतार की अंबुलेंस अटकी तो मुखतार के परिवार की सासे भी अटक गए थोड़ी देर बाद लखनाओं के लिए अम्बुलिस तो बढ़ रही थी मगर मुखतार का दिल बैठा जा रहा था पता नहीं कब क्या हो जाए यूपी पुलिस की गारी जरा खराब क्या हुई पाहुबली का दिल धक्स से धड़क गया रात के अंधेरे से ज्यादा हालात के अंधेरे में डूब गया मुखतार गाड़ी बांदा और लखनाओं के बीच खराब होई थी मगर सांसे उपर नीचे होने लगी गाजी फुर तक या ला क्या होने वाला था एम्बुलेंस जरा जाम में क्या फंसी ऐसा लगा मुखतार के हलक में सांसे अटक गई बांदा से लेकर लखनाओं तक बाहु बली का दिल यूही घबराता रहा गाड़ी तो बढ़ रही थी मगर दिल बैठा जा रहा था कोट की पेशी वाले सफर में परिवार अन्होनी की आशंका जताता है दर और दैशत का ये हाल वो शक्स का है जिसे लोग मुखतार अंसारी के नाम से जानते है पूरवानचल में बाहु बली के नाम से ये पहचाना जाता है लेकिन योगी राज में ऐसे स्वयंभू बाहु बलीयों पर कानून का शिकंजा कसा है कि पुलिस के पहरे की पेशी में भी दिल घबराता है परिवार वालों को जान का खत्रा सताता है पूरविधायक मुखतार अंसारी साहब को अभी देर रात बांदा जेल से लखनव ले जाने की तैयारी हो रही है साजिश के तहट मेडिकल कैंसिल करवा कर और फिर आधी रात को बांदा जेल से लखनव ले जाने की एक कथित तैयारी बड़ी अन Chemistry की आशंका पैदा कर रही बांदा की जेल में बंद मुखतार अंसारी को लगनओ की अदालत में पेशी के लिए लाए गया बांदा की जेल से मुखतार अंसारी को लेकर जैसे ही यूपी पुलिस का काफिला बढ़ा पूरा का पूरा अंसारी परिवार टेंशन में आ गया अजरत गंज कोतवाली में उसी केस में मुक्तार अंसारी के साथ उसके बेटे अबास अंसारी और उमर अंसारी भी नाम जट थे आज मुक्तार अंसारी की उसी शत्रु संपत्ती कब जाने के मामले में पेशी के लिए मुक्तार अंसारी को लखनो ले जाय जा रहा है मुखतार अंसारी के अवैद कबजों पर कारवाई लगातार जारी है यह मामला लखनओ के जिया मव इलाके का है यहां मुखतार अंसारी पर फर्जी दस्तावेज बनवाने और शत्रू संपत्ती हडपने का आरोग है बांदा जेल से लखनों कोट लाए गये मुखतार अंसारी की पेशिव ख़त में हो चुकी है और अब यह गाड़ी मुखतार अंसारी को भावरी सुरक्षा के बीच में बाहर निकाला जा रहा है कोर्ट प्रिमाइसिस से बाहर निकाला जा रहा है तमाम अफसर है पेरामिलेटरी फोर्स है और यही वो एम्बूलेंस है जिसमें यूपी 32 एजी 0145 इसी में बैठा करके मुक्तार अंसारी को अब ले जाये जा रहा है बांदा वापस यहां पर आज मुक्तार अंसारी को कोर्ट कर रही है साथ में पीछे दूसरी गारी भी है उसको भी निकाला जा रहा है यह पूरी गारियां वहां बांदा से यहां तक साथ में आई थी कोट अब 8 अपरेल को इस केस की सुनवाई करेगा फिर से बांदा जेल से मुक्तार को लखनव लाया जाएगा हर बार परिवार को अन्होनी की अश्रंका सताएगी गानून व्यवस्था के राज में तबीयत घबराएगी लखनव से संतोश सर्मा के साथ आज तक ब्यूरो